पाठ का सार, भारत की पहली बोलती फ़िल्म। भारत में 14 मार्च 1931 को पहली बार ऐसी फ़िल्म सिनेमा घर पर लगी जिसमें ध्वनि थी, आवाज़ थी अर्थात जो फ़िल्म बोलती थी। अभी तक जितनी भी फ़िल्में बनती थीं वे सब मूक यानी गूँगी होती थीं। इस फ़िल्म का नाम था आलम आरा और इसे बनाने वाले फिल्मकार थे अर्देशिर एम ईरानी। सन उन्नीस सौ उनतीस में एम ईरानी को प्रेरणा सन उन्नीस सौ उनतीस में अर्देशिर एम ईरानी की हॉलीवुड की बोलती फ़िल्म शो बोट देखने को मिली जो उनकी प्रेरणा बन गई और उन्होंने ठान लिया कि भारत में भी ऐसी फ़िल्म बनाएँगे। आलम आरा का आधार फ़िल्म आलम आरा का आधार पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को बनाया गया। पटकथा भी उसी आधार पर लिखी गई। कम साधनों में निर्मित फ़िल्म एम ईरानी ने स्वयं यह स्वीकार किया कि इस फ़िल्म को बनाने के समय उनके पास कोई संवाद लेखक, गीतकार या संगीतकार भी नहीं था। फ़िल्म में फिल्माए गए गीत भी अर्देशिर ने ही चुने। संगीत हेतु तबला, हारमोनियम व गिटार का ही प्रयोग किया गया। केवल पार्श्व गायक, पीछे से गीत गाने वाले डब्ल्यू एम खान थे। आलम आरा की नवीन देन पहले सारी फ़िल्मों की शूटिंग दिन में होती थी, लेकिन इसकी शूटिंग रात में हुई, जिससे कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था की शुरुआत हुई। आगे चलकर यह फिल्मी दुनिया का ज़रूरी हिस्सा बन गई। आलम आरा के कारण ही भविष्य में फ़िल्म जगत में नए स्टार व कई तकनीशियन भी आए। 14 मार्च 1931 को यह फ़िल्म मुंबई के मजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित हुई। आठ सप्ताह तक हाउसफुल चला। दस हज़ार फुट लंबी रील की यह फ़िल्म थी। चार महीने इसे बनाने में लगे। लोगों के लिए यह नया अनुभव थी। प्रमुख कलाकारों की भूमिका। आलम आरा में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब और जगदीश सेठी जैसे कलाकारों ने अभिनय किया जो आगे जाकर फिल्मोद्योग के आधार स्तंभ बने। भाषाओं का विकास। सवाक फ़िल्मों से उर्दू व हिंदी दोनों भाषाओं को बढ़ावा मिला। शारीरिक व तकनीकी भाषा की जगह बोलचाल की भाषा को उभारा गया। सिनेमा अधिक लोगों के बीच में आया। इसीलिए आगे चलकर सामाजिक प्रतिबिंब फ़िल्मों में नज़र आने लगे। लोगों पर सिनेमा का प्रभाव। जब फ़िल्में बोलने वाली बनने लगी तो लोगों की रुचि फ़िल्मों के प्रति बढ़ गई। फिल्मा का असर उनकी आम ज़िंदगी पर भी दिखाई देने लगा। लोग वैसे ही अपना रहन सहन व फ़ैशन भी करने लगे। फाल्के द्वारा सवाक फ़िल्मों को अपनाना। भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के ने सिनेमा जगत के सवाक फ़िल्मों के जनक अर्देशिर की उपलब्धि का सम्मान किया और यहीं से सवाक फ़िल्मों का नया दौर शुरू हुआ।